आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
हेलो एवरीवन, आज पढ़ेंगे हम एक कहानी जिसका शीर्षक है नादान दोस्त। इस कहानी को प्रेमचंद जी के द्वारा लिखा गया है। लेखक ने इस कहानी में बच्चों के बाल मन के बारे में बताया है। चलिए हम पढ़ते हैं ये कहानी। केशव के घर कार्निश के ऊपर एक चिड़िया ने अंडे दिए थे। केशव और उसकी बहन श्यामा दोनों बड़े ध्यान से चिड़िया को वहाँ आते जाते देखा करते थे। सवेरे दोनों आँखें मलते कार्निश के सामने पहुँच जाते और चिड़ा और चिड़िया दोनों को वहाँ बैठा पाते। लेखक बताते हैं कि दो बच्चे होते हैं, केशव और श्यामा। उनके घर पर कार्निश, कार्निश का मतलब होता है लकड़ी का फ्रेम या ढांचा। कार्निश के ऊपर चिड़िया ने अंडे दिए थे। तो केशव और उसकी बहन दोनों उन दोनों को बड़े ध्यान से वहाँ आते जाते देखा करते थे। सवेरे, सुबह सवेरे जब वो उठते तो सबसे पहले आंखें मलते हुए वहीं अंडे के सामने ही जाते और वहाँ पर चिड़ा और चिड़िया दोनों को बैठा हुआ पाते। उनको देखने में दोनों बच्चों को ना मालूम क्या मजा मिलता, दूध और जलेबी की सुध भी ना रहती। अब दोनों बच्चों के घर जो चिड़िया ने अंडे दिए थे वो उन बच्चों को देख के, वो उन अंडों को देख के ही गुम हो जाते थे और उन्हें दूध और जलेबी की सुध भी नहीं रहती थी। दोनों के दिल में तरह तरह के सवाल उठते, अंडे कितने बड़े होंगे, किस रंग के होंगे, कितने होंगे, क्या खाते होंगे, उनमें से बच्चे किस तरह निकल आएंगे, बच्चों के पर कैसे निकलेंगे, घोंसला कैसा है। लेकिन इन बातों का जवाब देने वाला कोई भी नहीं था। ना अम्मा को घर के काम से फुर्सत मिलती थी और ना ही बाबूजी को पढ़ने लिखने से। तो दोनों आपस में ही सवाल जवाब करके अपने दिल को तसल्ली दे दिया करते थे। लेखक बताते हैं कि दो बच्चे होते हैं, श्यामा और केशव नाम के। उनके घर एक कार्निश मतलब एक लकड़ी के फ्रेम के ऊपर एक चिड़िया ने अंडे दिए हुए थे और जब से उस चिड़िया ने वहाँ पे अंडे दिए हुए थे तो वो दोनों दोनों बच्चों को किसी भी चीज़ की शुद्ध नहीं रहती थी। वो पूरा दिन उन अंडों को देखने में ही लगे रहते थे और वो उनके मन में तरह तरह के सवाल उठते कि बच्चे कब, अंडे कितने बड़े होंगे, किस रंग के होंगे, कितने होंगे, क्या खाते होंगे और उनमें से बच्चे किस तरह निकल कर आएंगे। तरह तरह के सवाल उनके मन में आते थे और उन सवालों का जवाब देने वाला कोई भी नहीं होता था। ना उनकी माँ को को फुर्सत होती थी और ना उनके पिताजी को भी फुर्सत होती थी। इसलिए दोनों बच्चे आपस में ही सवाल जवाब करके अपने दिल को तसल्ली दे दिया करते थे।
अब दोनों के पास कोई भी उनके जवाब देने के लिए नहीं था, इसलिए वो दोनों आपस में ही बात करते और श्यामा कहती, क्यों भैया, बच्चे निकलकर फुर्र से उड़ जाएँगे क्या? केशव विद्वानों जैसे गर्व से कहता, नहीं रे पगली, पहले पर निकलेंगे, बगैर परों के बेचारे कैसे उड़ेंगे? तो श्यामा उसकी बहन जो उससे छोटी होती है, वो उससे पूछती है कि क्यों भैया, क्या बच्चे निकलकर तुरंत ही उड़ जाएँगे? तो केशव अब जो बड़ा था तो वो बुद्धिमानों की तरह बर्ताव करते हुए कहता है कि नहीं रे पगली, पहले तो उनमें से पर निकलेंगे, बिना परों के बच्चे, बेचारे बच्चे कैसे उड़ेंगे? श्यामा फिर उससे पूछती है कि बच्चों को क्या खिलाएगी बेचारी? श्यामा पूछती है कि बेचारी चिड़िया अपने बच्चों को क्या खिलाएगी? केशव इस पेचीदा सवाल मतलब इस कठिन सवाल का जवाब कुछ भी नहीं दे पाया, क्योंकि उसे खुद भी नहीं पता था कि बच्चे को चिड़िया क्या खिलाएगी। इस तरह तीन चार दिन गुजर गए मतलब तीन चार दिन निकल गए। दोनों बच्चों की जिज्ञासा दिन ब दिन बढ़ती जाती थी। जिज्ञासा का मतलब होता है उत्सुकता। दोनों बच्चे दिन ब दिन यही सोचते रहते कि चिड़िया क्या खाएगी, कैसे रहेगी, घोंसला कैसा बनेगा, आदि आदि। अब अंडों को देखने के लिए वे अधीर हो उठते। अधीर का मतलब होता है बेचैन होना। अंडों को देखने के लिए दोनों बच्चे बेचैन हो उठते। वो दोनों बच्चे अंडों को देखने के लिए बेचैन हो उठते। उन्होंने अनुमान लगाया कि अब ज़रूर बच्चे निकल आए होंगे। बच्चों के चारे का सवाल अब उनके सामने खड़ा हुआ था। तो इस तरह दो तीन दिन तो निकल गए। अब दोनों बच्चों की उत्सुकता दिन ब दिन बढ़ती चली गई कि अब वो अंडों को देखने के लिए बेचैन हो उठते। फिर उन्होंने अनुमान लगाया कि अब ज़रूर बच्चे निकल आए होंगे। अब उनके पास बच्चों के खाने का सवाल अब उनके मन में आ रहा था कि बच्चे क्या खाएँगे, बेचारी चिड़िया उन बच्चों को क्या खिलाएगी। फिर चिड़िया बेचारी इतना दाना कहाँ पाएगी कि सारे बच्चों का पेट भरे, गरीब बच्चे भूख के मारे चूचू करके मर जाएँगे। अब केशव और श्यामा दोनों सोचते हैं कि बेचारी चिड़िया इतना सारा खाना कहाँ से लाएगी कि वो अपने बच्चों का पेट भर सके। फिर गरीब बच्चे कहीं भूख के मारे मर ना जाए। इस मुसीबत का अंदाज़ा लगा दोनों घबरा उठे। मतलब दोनों इस बात से परेशान हो गए कि चिड़िया इतना सारा खाना कहाँ से लाएगी। फिर दोनों ने फैसला किया कि कार्निश पर थोड़ा सा दाना रख दिया जाए। श्यामा खुश होकर बोली, तब तो चिड़ियों को चारे के लिए कहीं उड़कर ना जाना पड़ेगा। दोनों बच्चे इस बात से परेशान थे कि चिड़िया अपने बच्चों को क्या खिलाएगी। फिर उन दोनों ने फैसला किया कि वो का, कार्निश मतलब जो फ्रेम के ऊपर जो घोंसला बना हुआ है ना, उस पर थोड़ा सा दाना रख दिया जाएगा। तो श्यामा खुश होकर बोली, फिर तो चिड़ियों को चारे के लिए कहीं भी नहीं जाना होगा। केशव बोला, नहीं, तब क्यों जाएगी? फिर श्यामा उससे कहती है, क्यों भैया, बच्चों को धूप ना लगती होगी?
अब केशव का ध्यान इस तकलीफ़ की तरफ़ ना गया था। बोला, ज़रूर तकलीफ़ हो रही होगी। बेचारे प्यास के मारे तड़पते होंगे, ऊपर छाया भी तो नहीं है। पहले उन दोनों के मन में सवाल था कि चिड़िया के बच्चे क्या खाएँगे। फिर उन्होंने फैसला किया कि चिड़िया के बच्चों को वो दाना रखेंगे। अब उनके मन में एक और सवाल आया कि चिड़िया के बच्चों को धूप ना लगती होगी। अब लेकिन केशव का ध्यान तो इस तरफ़ गया ही नहीं था। फिर भी वो बोला कि हाँ धूप तो ज़रूर लगती होगी और जो बेचारे बच्चे हैं वो प्यास के मारे परेशान भी होते होंगे और उनके ऊपर कोई छाया भी तो नहीं है। फिर आखिर में यही फैसला हुआ कि घोंसले के ऊपर कपड़े की छत बना देनी चाहिए और पानी की प्याली और थोड़े से चावल रख देने का प्रस्ताव भी स्वीकृत हो गया। फिर उन दोनों ने मतलब केशव और श्यामा ने फैसला किया कि घोंसले के ऊपर एक कपड़े की छत बनाएँगे और उनके साथ पानी की, पानी का एक बर्तन और थोड़े से चावल भी रख देंगे, जिससे उनको खाने के लिए कहीं भी जाना नहीं पड़ेगा और उनको ना तो धूप लगेगी और न वो प्यास से तड़पेंगे। फिर दोनों बच्चे बड़े चाव से काम करने लगे। बड़े चाव से मतलब बड़े मन से वो दोनों बच्चे चिड़िया के अंडों के लिए काम करने लगे। श्यामा माँ की आँख बचाकर मटके से चावल निकाल लाई। केशव ने पत्थर की प्याली का तेल चुपके से ज़मीन पर गिरा दिया और उसे खूब साफ़ करके उसमें भरा। अब दोनों बच्चे चिड़िया के बच्चों के लिए बड़े ध्यान से बड़े मन लगाकर काम करने लगे और श्यामा अपनी माँ से बच के मटके से चावल लाई और केशव ने एक पानी के बर्तन का इंतज़ाम किया और उसमें खूब सारा पानी भर दिया। अब उन दोनों के मन में फिर एक सवाल खड़ा हुआ कि अब चांदनी के लिए कपड़ा कहाँ से लाएँ जिससे उन बच, उन बच्चों को धूप ना लगे। फिर ऊपर बगैर छड़ियों के कपड़ा ठहरेगा कैसे और छड़ियाँ कैसे खड़ी होंगी? अब उन दोनों के मन में एक नया सवाल आया कि अब उनको चांदनी के लिए कपड़ा कहाँ से लाएँ और अगर कपड़ा आया तो वो बगैर छड़ियों के कपड़ा ठहरेगा कैसे और फिर छड़ियाँ खड़ी कैसी होंगी? अब उन दोनों के मन में यही उधेड़बुन लगी रही। उधेड़ मतलब उधेड़बुन का मतलब वो दोनों बहुत देर तक यही सोचते रहे। केशव बड़ी देर तक इसी उधेड़बुन में रहा। आखिरकार उसने यह मुश्किल भी हल कर दी। श्यामा से बोला, जाकर कूड़ा फेंकने वाली टोकरी उठा लाओ, अम्मा जी को मत दिखाना। फिर केशव बहुत देर तक सोचता रहा कि इनके रहने का इंतज़ाम कैसे करें। फिर आखिर उसने यह मुश्किल भी उस, इस मुश्किल का हल भी निकाल लिया और अपनी बहन से बोलता है कि जाके कूड़ा फेंकने वाली टोकरी को लेके आओ और अम्मा जी को मत दिखाना। श्यामा।
श्यामा केशव से कहती है कि वह टोकरी तो बीच से फटी हुई है, उसमें से धूप ना जाएगी क्या? केशव ने झुंझलाकर झुंझलाकर मतलब गुस्से से कहा तो टोकरी तो ले आ, मैं उसका सुराख बंद करने की कोई हिकमत निकालूँगा। सुराख मतलब उसका टोकरी जो फट गई थी, जो टूट गई थी, उसके अंदर जो छेद हो गया था, उसको बंद करने की कोई हिकमत मतलब कोई तरकीब, कोई रास्ता निकालूँगा। श्यामा दौड़कर टोकरी उठा लाई, फिर केशव ने उसके सुराख में मतलब उसके छेद में थोड़ा सा कागज़ ठूंस दिया और तब टोकरी को एक टहनी से टिकाकर बोला, देख ऐसे ही घोंसले पर उसकी आड़ कर दूँगा, तब कैसे धूप जाएगी। श्यामा ने दिल ही दिल में सोचा, भैया कितने चालाक हैं। जब केशव और श्यामा ने चिड़िया के खाने का और पीने का इंतज़ाम कर दिया तो अब उनके मन में एक और एक और प्रश्न आया कि उनको उन बच्चों को धूप लगेगी तो उनके रहने का इंतज़ाम कैसे करें। तब केशव ने अपना दिमाग चलाया और उसने श्यामा से कहा कि तू एक कचरा फेंकने वाली टोकरी को ले आ। तब उसने उस टोकरी से उन चिड़िया के रहने के लिए एक घोंसले का, घोंसले की व्यवस्था की। इस कहानी में हमने देखा कि दो बच्चे होते हैं, केशव और श्यामा, किस तरह वो चिड़िया के अंडों के लिए खाना, पानी और उनके रहने का इंतज़ाम करते हैं। इस कविता इस कहानी का अगला भाग हम अपने अगले वीडियो में देखते हैं। धन्यवाद।
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।